गरुड पुराण को सभी पुराणों में खजाना कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा इस पुराण से कुछ ऐसे दिल्चस्प सवालों के जवाब मिलते हैं जिनके जवाब मनुश्य और कहीं से नहीं तलाश सकता आज हम ऐसे ही एक सवाल का जवाब आपको गरुड पुराण से देने वाले हैं हम आपको बताने वाले हैं कि ऐसे कौन से कारे हैं जिने करने से मनुश्य की आयू कम हो जाती है या फिर यू कहें कि आयू नाश हो जाती है गरुड पुरान में बताया गया है कि जो व्रक्ति हमेशा अपने नाखुनों को चबाता रहता है उसकी आयू कम हो जाती है जो गंदा रहता है प्रतिदिन स्नान नहीं करता अपने बालों को नहीं सवारता और जो मंजन नहीं करता ऐसे मनुष्य की आयू भी छोटी होती रहती है गरुड पुराण में लिखा हुआ है कि गुरु की आग्या ना मानने वाला और देवता की पुजा ना करने वाला भी जल्द ही मृत्यू को प्राप्त कर लेता है वहीं ये पुराण ये भी कहती है कि सूरे उदे होने के लंबे समय तक सोने वाला व्यक्ती भी अपनी जिन्दगी में बीमारियों से गिरा रहता है और उसकी भी आयू लंबी नहीं होती जो पक्षियों के साथ हिंसा करता है वो भी शीग्र ही अपने शरीर को छोड़ देता है गरुड पुराण में लिखा है कि शौच के समय अपने मल मूत्र की और देखने वाला अपने पैरों पर पैर रखने वाला वस साथ ही साथ चतुरदशी अश्टमी अमावस्याव पुर्णिमा के दिन संसर्ग करने वाले व्यक्ती की भी आयू कम हो जाती है गरुड पुराण में लिखा हुआ है कि इन सब कार्यों से हमेशा बचना चाहिए वहीं गरुड पुराण ये भी कहती है कि दूसरे के नहाय हुए पानी को कभी दोबारा उपियोग नहीं करना चाहिए भोजन सदेव बैठ कर करना चाहिए किसी भी गौशाला में मल मूत्र का त्याग नहीं करना चाहिए भीगे हुए पैर लेकर सोना नहीं जाहिए इस पुराण में लिखा है कि इन सबी बातों को ध्यान रखने वाले मनुष्य की आयू लंबी होती है और उसके जीवन में सफलता का मार्ग खुलता है पुराण में ये भी लिखा है कि जो मनुष्य सूरे अगनी गाए तथा भ्रामणों की और मूह करके बीच रास्ते मूत्र का त्याग करता है उन सब की आयू भी कम हो जाती है मैले तूटे और गंदे दरपण में मूह देखने वाले की भी आयू कम हो जाती है गर्भवती स्त्री के साथ संबंद बनाने वाला व्यक्ती भी लंबी आयू नहीं पाता है गंदी खाट या गंदे बिस्तर पर सोने वाला व्यक्ती भी इस पुराण के अनुसार जल्द ही प्राण त्याग देता है इस पुराण में लिखा है किसी कोने अंधेरे में पड़े पलंग या फिर चार पाई पर सोने वाले मनुष्य की आयू भी अवश्य ही कम हो जाती है गरुर पुराण कहती है कि बड़े बुजर्वों के आने पर खड़े होकर उनको प्रणाम नहीं करने वाला व्यक्ति उनका आदर सतकार न करने वाला व्यक्ति ऐसे व्यक्ति भी लंभी आयू नहीं जीते हैं घर में तूटे फूटे बरतनों का उपियोग करने वाले, गंदे वस्त्र पहनने वाले और नंगे बदन सोने वाले व्यक्ति की भी अलपाईू होती है। इस पुराण में लिखा है कि जूटे मू और जूटे हाथ पाठ या पढ़ाई करने वाले की भी आयू नाश होती है। महात्माओं की निंदा करने वाला व्यक्ति भी इस पुराण की अनुसार लंबी आयू नहीं जीता। को करने से बचें। हमेशा धर्न के राह पर चलें। याद रखें कि कर्म ही भगवान है और कर्म ही पूजा। अगर आपके कर्म अच्छे हैं तो खुद प्रभू भी आपसे प्रसंद होंगे। और अगर आप बुरे कर्म करते हैं तो किसी ने खूब कहा है कि बुरे कर्मों का बुरा नतीजा। जाते जाते हर बार की तरह इस बार भी कहेंगे। कथा सागर की पूरी टीम सदैव आपके सुखत जीवन की काम ना करती है। कथा सागर डेस्क रिपोर्ट।